Hello everyone, this is Manoj Kumari. In this video we will do exercise 13.3 and question number first. तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और तो स्टार्ट करते हैं question number first. First question में क्या है, the diameter of the base of the cone is 10.5 centimetre. Cone के जो बेस का जो डायमीटर है वो कितना है, 10.5 सेंटीमीटर। तो इस तरह हम एक कोन बना लेंगे और इसका डायमीटर जो है वो कितना है, 10.5 centimetre. And its slant height, और इसकी जो स्लैंट हाइट है, तिरछी ऊंचाई है, वो कितनी है, 10 सेंटीमीटर। तो हम ये कर लेंगे 10 सेंटीमीटर। और find its curved surface area, और हमें क्या निकालना है, इसका कर्व्ड सरफेस एरिया। तो अगर आपने एग्जाम में अच्छे मार्क्स लेने हैं तो फिगर बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप फिगर से जरूर ड्रॉ करके बताओगे कि ये स्लैंट हाइट है, ये डायमीटर, जो भी चीज़ हमारे पास दे रखी है। तो डायमीटर जो है वो कितना है, 10.5 सेंटीमीटर है। इसका पॉइंट हटा के हम क्या लिख लेंगे, अपॉन 10 लिख लें। 5 से काट दो, 5 टू जा टेन, फाइव वन जा फाइव, और ये कितना आएगा, 5 टू जा टेन, तो कितना आ जाएगा 21 अपॉन में 2 सेंटीमीटर। ये क्या आ गया, डायमीटर। हमें क्या चाहिए, रेडियस। तो डायमीटर की हाफ क्या होती है, रेडियस होती है। तो ये कितना आ गया, 21 अपॉन में टू टू जा फोर सेंटीमीटर। ये क्या आ गई हमारी रेडियस आ गई कितनी, 21 अपॉन में 4 सेंटीमीटर। ये क्या आ गई, रेडियस आ गई। और क्या दे रखी है इसमें, स्लैंट हाइट। स्लैंट हाइट को हम किससे डिनोट करते हैं, एल से। ये कितनी दे रखी है, स्लैंट हाइट दे रखी है बेटा 10 सेंटीमीटर। कितनी दे रखी है, 10 सेंटीमीटर। हमें निकालना है क्या इसका सी एस ए, मतलब कर्व्ड सरफेस एरिया। तो सबसे पहले आप फॉर्मूला पुट किया करो। फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर एल। पाई की वैल्यू रखो 22 अपॉन में 7, रेडियस, रेडियस कितनी है 21 अपॉन में 4, एल, एल कितनी है बेटा 10। अब देखिए, अब कैंसिल करते हैं इनको, ये हो जाएगा टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, टू वन जा टू, टू वन जा टू वन जा, और सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। तो ये आ गया 11 मल्टीप्लाई बाई 3 मल्टीप्लाई बाई 5। तो ये कितना हो जाएगा, इलेवन थ्री जा कितना हो जाएगा 33 मल्टीप्लाई बाई 5, 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और वन सिक्सटीन, इतने सेंटीमीटर स्क्वायर। ये क्या आ गया हमारा आंसर आ गया। तो बड़ा ही इजी और सिंपल क्वेश्चन है और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट है। तो इस टाइप से जो भी आपके क्वेश्चन आएंगे, अब सबसे पहले राइट फिगर, राइट जो साइड है उसमें फिगर ड्रॉ किया करो और उसके अकॉर्डिंग जो लेफ्ट साइड है उसमें उसका सॉल्यूशन किया करो ताकि आपके मार्क्स अच्छे आ सके। तो वीडियो अच्छी लगी है तो बेटा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। नाउ थैंक्स फॉर वॉचिंग बेटा।